नमस्कार दोस्तों, Digi Seva चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपका भी CSC HDFC BF portal activate है और आप पोर्टल से लीड जनरेट करके बैंकिंग प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं और आपको उसमें कितना कमीशन है, कितना मिल रहा है, इसकी जानकारी चाहते हैं, तो आपके पोर्टल पे एक लिंक एक्टिवेट कर दी गई है जिससे कि आप कमीशन की डिटेल देख सकते हैं। लेकिन हम इस डिटेल को कैसे देख पाएंगे, चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप गूगल पे सीएससी लोन लिखकर सर्च में से पहली लिंक को सीएससी आईडी पासवर्ड डाल के बीएफ पोर्टल में लॉगिन कर लेते हैं। उसके बाद राइट में से रिपोर्ट वाले ऑप्शन में बॉटम की तरफ वीएलई कमीशन में जाना होगा। आपको उस कमीशन में क्लिक करके आपको अपने कमीशन की डिटेल कैटेगरी वाइज दिख जाएगी, जैसे कि आपने अब तक कितने सेविंग अकाउंट, करेंट अकाउंट या फार्मर अकाउंट, साथ ही FD, RD, loan product sell किए हैं या कि नेट बैंकिंग एक्टिवेशन किया है, उसका टोटल काउंट साथ में उसका कमीशन आप देख पाएंगे। यहाँ ऊपर में से आप मंथ और ईयर को सेलेक्ट करके मंथ को फिल्टर करके मंथ वाइज कमीशन डिटेल भी देख सकते हैं। व्यू में क्लिक करके आप किसी पार्टिकुलर प्रोडक्ट के कमीशन की डिटेल देख सकते हैं और डाउनलोड में क्लिक करके एक्सेल सीट को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो बैंक द्वारा अकाउंट ओपनिंग में कमीशन दिया जाता है, जैसे कि सेविंग अकाउंट पर और करेंट अकाउंट पर तीन लेवल का commission M zero, M three, M six दिया जाता है, यानी कि ओपनिंग पर कमीशन, मिनिमम बैलेंस मेंटेन करने का कमीशन और दो क्रेडिट होने का कमीशन जो दिया जाता है। और साथ ही एफडी और आरडी पर कितना कमीशन है, पर्सनल लोन, बिजनेस लोन पर कितना कमीशन है, क्रेडिट कार्ड पे कितना कमीशन है, और जिन भाइयों का बीसी एक्टिवेशन है तो उसके एईपीएस में ऑन एस और ऑफ एस पे कितना ट्रांजैक्शन पर कमीशन है, उसकी पीडीएफ डिटेल जो है मैं वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसे आप डाउनलोड करके आसानी से कमीशन का स्ट्रक्चर समझ सकते हैं।
आशा ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलता हूँ फिर किसी एक नए वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।